हेलो गईस सबीलो को स्वागत करते हैं में चल्म दोस्तों आभी हम व्लोग करने के लिए जा रहे हैं वहांगी है वह पर जाएंगे और वहीं पर हम आपको इस गार्डन का व्यू दिखाएंगे और किस तरह के यह गार्डन है कहां पर है यह वह सब समरा प्यारा भारत और CIM indie- Hugel Katie istate आपका यहाँ पर है यहाँ पर आपका CIM unique च्थट है actually यह आपका असाम के lower absorb part में है मतलब गहानी के सेड़ में है और यह आपका गहानी नलबारी सेड़ पर होगा और आपम aquest आपि देखिए नौगाव काफी दूर होता हैै तो systematia चल वाँ चाहे सरे लाएं हा बेर होता है और यहीं पर हम आज जाने वाले के आफ यहां पे अाम पर आपका यह काली सबस्क्राइब्स कि दूर है ऑर याज वहार है कुछ आपको मैंने मंदिर दिखाया दोस्तों है वह काफी खास मंदिर एक चुलि जो की हमारा यहां पर विश्ष्वेस नहीं है ब्लोक मेंने सांथ है जो प्लोक है करेंगे दोस्तों काफी दूर है दोस्तों काफी देख सकते यह काफी बैतरीन भी हुए यहां पर देख सकते दोस्तों बहुत सुन्दर नीला आस्मान है सामने और काफी अच्छा लग रहा है दोस्तों आई होब यह जो व्लोग वह आपके काम में आएगा दोस्तों क्योंकि व्लोग में क्या होता है ज्यादा तर फिरना यह सब दिखाया ज आय। कि इसके डिक आपको वेंनन मारके सबसेरा लुए गय कर तक वाइक हुए उच्छली क्या होता है चैकने कि आपको बहुत सारा ऑटिल यह वर इंदिया पर अज़्याउ करना चाहएं तो बहुत लोग स्भशूत ऑस करते हैं कर दो तो Kåmar यह आपको केला मार्केट यहां पर देख सेकते दोस्ते सबसे बड़ा मार्केट इसके लेगा है कि मैं आपको यह चीज दिखाना चाहता हूं है और यहां पे कम से कम हर दिन अपको कम से कम सो से 200 यहां से निकलते हैं के लेगा और इंडिया जाते हैं सदेई लोग आप लोग यहां पर आकर विजर कर सकते हैं अगर आपको इसके बारे में और जान कर Bevölker को सकते हैं में यहां यहां से पर्चेस करते हैं और बिहार सप्लाई होता है यहां से यह रहा आपका सीमली तलट की स्टेट है अभी हम पहुंच के दोस्तों यहां पर अब हम यहां पर आपको दिखाने वाले इस गार्डेन के कुछ खासियत क्या है क्या नहीं है सब कुछ इस वीडियो पर आपको कवर करेंगे दोस्तों आप लोग को यह पसंद आएगा तो आप लोग यह आपका सीमली तलट जगा का नाम है यहां पर यहां पर एक वेरिकेट दिया गया है दोस्तों काफी बड़ा है ठीक है यहां पर सामने फैक्टरी होगा शायद अंद लिए अपने यह तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों काफी सुंदर है और एरिया बहुत बड़ा है आपको में कवर नहीं कर पाऊंगा दिखाने ही सकते कि पूरा इतना बड़ा गार्डन पूरा एक साथ दिखाने पाऊंगा लेकिन गार्डन के बीच में से जाके आपक फेक्टरी में क्या होता है चाय पत्ती बनाया जाते है पत्ती से और वो प्रोसेस आपको नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि अभी मेनेजर है नहीं तो इसलिए अभी गार्डन ही देखिए यह रहा उनका प्राइस का लास्ट जो गया है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यह आपका 126 रुपिस पर केजी के छलो आपटे है और है 122 रुपिस पर केजी के हिसाब सब कई तो यह जो इनका गया है दोस्तों लास्ट जो 43 नंबर सेल था ठीक वहाँ पे तो इसी तरह से इनका क्वालिटी अगर सही होता तो इतना हाई रेट पे सेल हो जाता तो इसका मतलब यह होता है कि इनका क्वालिटी जो है वह थोड़ा डाउन है और अभी देख सेकते यहां पे नेक्स्ट आपको कुछ गार्डेन भी आपको विजिट करेंगे या फिर में खुद विजिट करूंगा अगर फिक हो सका तो फेक्टरी का में दर्शन करवाँगा आपको अगर नहीं हो सकता है तो मैं बाहर से इस तरह से वीडियो बना का आ जाओंगा आप लोग को मेरा यह जो व्लोग है चोटा सा पसंद आया है दोस्तों और आशा करते हैं आप लोग मेरे इस व्लोग को फॉलो करेंगे और लाइक करेंगे दोस्तों आज के लिए थैंक यू एक्चुली क्या हो रहा है कि हमने जो भी हमने चैपती के गार्डन विजिट किया आज वह काफी सुन्दर था गार्डन और उससे भी सुन्दर आप लोग पीछे मेरे पहार जो देख सकते दोस्तों यहां पर जो हर्याली है यहां पर वह देहने में और मुझे बहुत में आज आया हूँ दोस्तों यह एक्चुली गाउ है तो आई होप कि मैंने काफी कुछ आपको यह कवर करके दिखाया है तो अर्शा करते अब लोग को पसंद आया होगा